हेलो एवरीवन, आज हम suva bhaji को चना की दाल के साथ बनाएंगे। bhaji का नाम सुनते ही कई लोगों के मुंह के एक्सप्रेशन बिगड़ जाते हैं, पर ये bhaji देखिए क्या खूब कलर आया है, एकदम अच्छी तरह से गली हुई है, दिखने में भी सुंदर लगती है और टेस्ट का तो पूछो ही मत। ट्रेडिशनल रेसिपी है, कुछ भी तामझाम नहीं है। बाजरे की रोटी, bhakri या तो चावल के साथ आप इसे एंजॉय कर सकते हैं। ये bhaji को बहुत ही अलग-अलग नामों से जानी जाती है। तो चलिए आज के विंटर स्पेशल रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले bhaji को बॉईल करेंगे। suva bhaji का टेस्ट थोड़ा स्ट्रॉन्ग रहता है, तो आप इसमें पालक या तो फिर आपकी पसंद की कोई भी bhaji ऐड कर सकते हैं। भिगो के रखी हुई चना दाल ऐड करेंगे। कई लोग तुवेर दाल भी उसके अंदर यूज़ करते हैं। अभी इसके अंदर डालेंगे पानी। ध्यान रखना है कि बहुत ज़्यादा पानी ऐड नहीं करना है, साधारण आधा कप पानी ऐड करेंगे, क्योंकि bhaji है वो भी अपना खुद का पानी अच्छी क्वांटिटी में रिलीज़ करती है। कम लगे तो बाद में ऐड कर सकते हैं। अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। गैस की फ्लेम को हाई करेंगे और एक उबाल ले लेंगे। पानी को उबाल आ रहा है तब तक एक सिंपल सा वाटन मसाला रेडी कर लेते हैं। आप ये मिक्सी में भी कर सकते हैं, पर मैं ये खलबत्ता में कर रही हूँ ताकि और भी अच्छा टेस्ट आए। लहसुन की कलियाँ ऐड करेंगे। जितना लहसुन ज़्यादा डालेंगे टेस्ट इतना ही अच्छा आएगा। उसके बाद डालेंगे हरी मिर्च, आप आपकी पसंद के हिसाब से ऐड करें। कच्चा जीरा डालेंगे और थोड़ा सा नमक ऐड करेंगे ताकि अच्छी तरह से उसे कूट पाए। कोरसी रखना है, मिक्सी में कर रहे हैं तो भी हल्का मोटा सा ही रखें, बारीक पेस्ट नहीं करनी है। इधर bhaji को भी एक बॉईल आ गया है, अभी तक ये पूरी बॉईल नहीं हुई है। गैस की फ्लेम को स्लो करके कवर कर देंगे। चाहे तो आप उसे एक से दो बार बीच में चला लीजिए। सात से आठ मिनट लगती है। तो सात से आठ मिनट के बाद देखोगे bhaji एकदम अच्छी तरह से बॉईल हो गई है। एक स्पेचुला से चलाओगे तो आपको पता चल जाएगा कि ये अच्छी तरह से बॉईल हो चुकी है। अब हम स्ट्रेनर की हेल्प से छान लेंगे, उसका पूरा पानी निकालना है। पॉसिबल है तो पूरा ही निकाल लीजिए। हमें ऐसी ड्राई वाली bhaji चाहिए। अगर पानी रहा तो हम उसे अच्छी तरह से घूंट नहीं पाएंगे, यानी कि फेंट नहीं पाएंगे। एक विस्कर की हेल्प से या तो फिर दाल को फेंटने का जो टूल आता है उससे हम फेंट लेंगे ताकि दाल और bhaji एक समान हो जाए, एक रस हो जाए। इसके लिए bhaji में से हो सके इतना पानी हम निकाल देंगे। अब इसमें डालेंगे बेसन। बेसन की जगह पर आप ज्वार का आटा भी ऐड कर सकते हैं। अच्छी तरह से उसे फेंटना है। कोई भी आटा उसके अंदर मिक्स अच्छी तरह से होना चाहिए। आप बाजरे का आटा भी ले सकते हैं। आटा डालने से बाइंडिंग अच्छी तरह से आएगी और स्मूथली फेंट पाएंगे। पर बेसन से टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। दो मिनट गरम गरम रहेगी तभी हम उसे फेंट लेंगे। अब bhaji को तड़का दे देते हैं। कढ़ाई में डालेंगे दो टेबलस्पून तेल। तेल गरम हो जाए उसमें ऐड करेंगे लहसुन, हरी मिर्च और जीरा की जो पेस्ट हमने बना के रखी थी वो। हींग ऐड करेंगे और साथ में थोड़ी सी हल्दी का पाउडर ऐड करेंगे।
एक से दो मिनट के लिए उसे चलाएंगे और सोटे कर लेंगे। ये स्टेप ज़रूर से करें, तड़का अच्छा पकेगा तो ही bhaji का टेस्ट अच्छा आएगा। तो एक से दो मिनट के बाद उसके अंदर ऐड करेंगे घुटी हुई bhaji. पहले उसे तड़के के साथ एक मिनट के लिए मिक्स कर लेंगे ताकि सारा तड़का bhaji के ऊपर कोट हो जाए। अब जो पानी हमने निकाल कर रखा था वो भी ऐड कर देंगे और अच्छी तरह से उसे मिक्स कर लेंगे। अभी मुझे पानी थोड़ा सा कम लग रहा है तो ऊपर से एक चौथाई कप पानी ऐड करूँगी। आपको जितनी bhaji गाढ़ी या पतली चाहिए इस हिसाब से पानी ऐड करें। साथ में नमक को भी एडजस्ट कर लेंगे। हम आगे भी थोड़ा नमक डाल चुके हैं तो सावधानी से ऐड करें। मिक्स करके एकदम स्लो फ्लेम पर पाँच से छः मिनट के लिए पकाएंगे। सात मिनट के बाद देखोगे तो bhaji एकदम अच्छी तरह से कुक हो गई है। तो लास्ट में एक सीक्रेट इंग्रेडिएंट्स डालेंगे जो bhaji के टेस्ट को एकदम अलग कर देगा। दो टेबलस्पून रोस्टेड मूंगफली का कोर्स पाउडर डालेंगे ताकि चबाने में भी आएगी तो वो बहुत अच्छी लगेगी और उससे एक नटी फ्लेवर भी bhaji को मिलेगा। अभी उसे एक मिनट और पका लेते हैं। तो ये देखिए अब हमारी bhaji रेडी हो गई है। कलर एकदम सुंदर आया है, काली भी नहीं पड़ी है, bhaji एक साइड और पानी एक साइड ऐसा भी नहीं हुआ है, परफेक्ट कंसिस्टेंसी आई हुई है। तो गैस को बंद करेंगे और उसे सर्व कर लेते हैं। हर टाइम से कुछ अलग करना है तो ये bhaji एकदम परफेक्ट है। आप इसे कुकर में भी बॉईल कर सकते हैं, पर पॉसिबल रहे तो उसको कढ़ाई में ही करें तो बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। तो मैं आज ये bhaji को बाजरे की रोटी के साथ सर्व कर रही हूँ। आप उसे चावल या तो फिर चावल की रोटी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। ये रेसिपी को फॉलो करके आप बनाएंगे तो आपको भी बहुत ही पसंद आएगी। तो आशा करती हूँ आज की ये रेसिपी आपको बहुत ही पसंद आई होगी। पसंद आई है तो प्लीज़ एक स्माइल के साथ वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।